आज का मैरा यह वीडियो से शुरूआ हो रहा है, नेज़े खेश की तरप से। और सो इसलेवित video हैा venir, यहां पे चडिया बहुत चैशा आ होगा है , मैं आया था अपने खेश की तरप टहलने, तो इसलिए यह यह वीडियो मेरा यही से स्थार्ट हो रहा है। और मैं अब हूँ अपने पुराने घर के पास क्योंकि गयात है इसके लिए चारा कटवाना है और वह भी बहुत अच्छी निकलने वाली है क्योंकि सूरज भी आगया है आपको दिमें दिखाता हूँ यह देखिए यह ना मेरी क्यारी है इसमें धन्या वगरा वोई हुई है और यहां पे सूरज सूरज भी बुला है अंसकार्व तो मुझको बुला रहा है मैं अब जाता हूँ देखता हूँ जाके चारा है वह पच् और इसमें भैस के लिए चारा कटेगा चारा कटने के मशीन है और यह है भैस का चारा तो मैं ना सचारा कटने के बाद आपसे मिलूँगा तो मैं इसका चारा कट चुका है और यह देखो मेरे इस तरफ का खेट यह सेरसो का खेट है मगर यह केट बढ़िया ज्यादा नहीं है बहुत ही कम इसमें सेरसो है और इसमें ना इस साइड लाशन बोया हुआ है चलो आपको मैं लाशन दिखाता हूँ लाशन का थोड़ा सा क्यारी में और धनिया भी यह ना इसमें लाशन है बहुत ही चोटा सुटा आपको दिखराओगा और इसमें धनिया है जबी चत्वे चत्लना है और भड़ी वह सफाई वगएरा भी करना है इसलिए वह भी करना पड़ेगा क्योंकि आप ठूपनी कलने लगी हो और चत्वी ब्रूप तोपी है इसलिए थोड़ा सा वहां भी सफाई दूपी है अब अब अपने गहर के तरफ जा रहा हूँ और देखो गारीों कर शोड़ कि इतना आने लगए है फिरस्ते और यह दिखो यह है ट्रेक्टर यह मेरा ट्रेक्टर नहीं है दूसरे का ट्रेक्टर है झाल झाल कर दो कर दो जर्ट Ugh यह जर्ट का प्लांच यह बहुत सुंदर रोगी है यह मैंने लगा था जे फूसले की अच्छे आ गया हैं और यह जलते हैं चुन हैं ठह्ट पर देखते हो वहा पर क्या है ऐ में जाको और मै EPA आगया हूँ अपने और आज मुझे यहां की सफाई भी करनी है जो यह सपत्ती वगएरा है इनको भी हटाना है और पेडों में पानी देना है और क्योंकि धूप है तो इसलिए छट भी पूरी सूखी हुई है और अब इसकी सफाई करने में मैं लग जाओंगा और आपको मैं अभी सफाई करने के बाद फिर यहां का लुप आपको मैं दिखाओंगा तो मैंने ना अब अपनी छट को बिल्कुल साफ कर लिया है और यह देखिए आप बिल्कुल साफ हो चकी है जो पानी था वो भी थोड़ा बहुत सूख गया है तो भी धूप है और यहां पे फूल वगएरा है मैंने पानी डाला है इसलिए जिस अब बढ़िया से खिल चु लगाया और फिर से यह पिर से पतियां आ गई है क्योंकि हवा बहुत चल लगी है और हवा चल लगी है आप लोग देख सकते हो पेर घिल भी रहे हैं और वैसे मैं आपको जो एक पेर मैंने उस दिन ब्लॉग में आपको दिखाया था वो देखो इसमें अब पेर में फूल इसमें फूल निकलने लगे हैं और इसमें काफी ज्यादा फूल निकले हैं देखिए देखिए और इसमें बट्स भी बहुत आई हैं और वैसे यह बिलकुल बहुत ही अच्छा देखने में लगता है और काफी इसमें फूल भी निकलते हैं इसमें काफी ज्यादा पूल नि कर आएंगे यह हैं यह देखिए यह पूल निकले गए है और अब यही पर आप देख सकते हैं तो मेरा ये वीडियो आज यही तक रहेगा और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए इसे लाइक शेयर कमें सिस्क्राइब जरूर करिए अब मैं आपको मेरूंगा दूसरे व्लॉग में कल के व्लॉग में चले लिए